नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के शिक्षकों को तबादले के लिए करना पड़ सकता है और इंतजार। Bihar में नहीं रुकेगी पहली से पांचवी के बच्चों की पढ़ाई। Bihar में पछुआ हवा ने बढ़ा दी Kankani. Bihar झारखंड की सीमा को जोड़ने वाले NH 80 का निर्माण जल्द होगा शुरू। अवैध बालू खनन मामले में नपे अधिकारियों की और बढ़ेगी परेशानी। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के शिक्षकों को तबादले के लिए करना पड़ सकता है और इंतजार। Bihar के वैसे शिक्षक जो लंबे समय से अपने transfer का इंतजार कर रहे हैं, उन्हें अभी और लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। इसके तहत राज्य में जब तक शिक्षक बहाली की प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती, तब तक इन शिक्षकों का तबादला नहीं किया जाएगा। इस बारे में शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बयान दिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि शिक्षा विभाग अभी प्राथमिक तौर पर शिक्षक बहाली प्रक्रिया को पूरा कर रहा है, जिसके बाद उन्हें जल्द से जल्द नियुक्ति पत्र देने की प्रक्रिया की जाएगी, जिसके बाद ही शिक्षकों का तबादला किया जाएगा। आपको बता दें कि सॉफ्टवेयर के माध्यम से transfer की पूरी प्रक्रिया कराई जानी है। वहीं जो शिक्षक तबादला चाहते हैं उनसे पहले आवेदन लेने की प्रक्रिया होगी। Bihar में नहीं रुकेगी पहली से पांचवी के बच्चों की पढ़ाई। कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच Bihar में सरकारी स्कूल के वैसे बच्चे जो पहली से पांचवी की में पढ़ाई कर रहे हैं, उनकी पढ़ाई पहले की तरह ही जारी रहेगी। इसके तहत सरकार ने टोला सेवकों के जरिए इन बच्चों की पढ़ाई जारी रखने का फैसला किया है, जिसके तहत राज्य के करीब तीस हजार शिक्षा सेवक सह टोला सेवक खुले जगह चुनकर इन बच्चों को पढ़ाएंगे। इसके तहत एक टोला सेवक अपने टोले के पांचवी तक के बच्चों को जमा करके इनका ग्रुप बनाएगा, जिसमें 25 से ज्यादा बच्चे नहीं रहेंगे। आपको बता दें कि Bihar शिक्षा परियोजना परिषद ने इस संबंध में सभी जिलों के शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश दे दिया है। इसके तहत इसकी तैयारी भी शुरू कर दी गई है। Bihar में पछुआ हवा ने बढ़ा दी Kankani. Bihar में मौसम ने अपना रुख बदलना शुरू कर दिया है। बीते सप्ताह जहां बारिश से तापमान गिरा था, वहीं अब हवा ने अपना रुख बदल दिया है। राज्य में पूर्वी की जगह पछुआ हवा चलने लगी है, जिससे Kankani और ठिठुरन बढ़ गई है। आलम कुछ यूं है कि धूप निकलने के बावजूद भी ठंड का एहसास हो रहा है। बीते दिन भी पछुआ के प्रभाव से सूबे में दिन भर Kankani रही। वहीं इस दौरान गया के तापमान में तीन डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है और यहां दिन भर कोल्ड डे जैसे हालात रहे। मौसम विज्ञान केंद्र Patna के अनुसार अभी यह स्थिति जारी रहने वाली है। वहीं बीते 24 घंटे की बात करें तो Bihar में गोपालगंज सबसे सर्द रहा। यहां न्यूनतम पारा सात दशमलव चार डिग्री दर्ज किया गया। वहीं गया का न्यूनतम पारा सामान्य से तीन डिग्री अधिक ग्यारह दशमलव छह रहा, जबकि अधिकतम पारा अठारह डिग्री रहा। Bihar झारखंड की सीमा को जोड़ने वाले NH 80 का निर्माण जल्द होगा शुरू। Bihar और झारखंड को जोड़ने वाली राष्ट्रीय राजमार्ग 80 जो भागलपुर से होकर गुजरती है, उसके जीर्णोद्धार का काम जल्द ही शुरू हो जाएगा। इसके लिए आठ सौ तिरासी करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। आपको बताते चले कि मुंगेर मिर्जा चौकी NH 80 का निर्माण दो चरणों में पूरा होगा, जिसके तहत अरुणाचल प्रदेश की टीटीसी इंफ्रा इंडिया कंपनी को टेंडर मिली है। बताते चले कि इस कंपनी ने सबसे कम दर पर टेंडर भरा, जिस कारण से उसका चयन सड़क बनाने को लेकर किया गया है। इसके तहत अब भागलपुर जीरो माइल से लेकर मिर्जा चौकी के बीच सड़क बनाने का काम मार्च महीने में शुरू होने वाला है। आपको यह भी बता दें कि सड़क निर्माण के दौरान बाधक बने बिजली खंभे, चापाकल और जलापूर्ति पाइप को हटाया जाना है, जिसमें 50 करोड़ की राशि खर्च होगी। तो वहीं सड़क को 10 मीटर चौड़ा किया जाएगा और पीसीसी सड़क का भी निर्माण होगा। प्रसिद्ध Kathak नर्तक Pandit Birju Maharaj का हुआ निधन। पद्म विभूषण से सम्मानित प्रसिद्ध Kathak नर्तक Pandit Birju Maharaj अब नहीं रहे। बीते दिन रात बीते देर रात अचानक उनका निधन दिल्ली के साकेत अस्पताल में इलाज के दौरान हुआ। मिली जानकारी के अनुसार Pandit Birju Maharaj के निधन की वजह हार्ट अटैक आना बताई जा रही है। आपको बताते चले कि उन्होंने तिरासी साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कहा। उनके निधन की जानकारी उनके पोते स्वरांश मिश्रा ने सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए दी। वहीं दिवंगत Birju Maharaj के निधन पर संगीत की दुनिया से जुड़े कई कलाकार ने शोक जताया। आपको बताते चले कि Birju Maharaj लखनऊ घराने से ताल्लुक रखते थे। वो एक नर्तक के साथ साथ शास्त्रीय गायक भी थे। Bihar के किसान चाची की तबियत बिगड़ी। Bihar के मुजफ्फरपुर जिले की रहने वाली और देश भर में किसान चाची के नाम से फेमस राजकुमारी देवी की तबीयत अचानक से बिगड़ गई है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार किसान चाची राजकुमारी देवी की स्थिति बिगड़ने पर बीते दिन उन्हें Patna के बड़े हॉस्पिटल अपोलो में भर्ती कराया गया था। उन्हें वेंटिलेटर पर रखे जाने की बात कही जा रही है। जानकारी के अनुसार अपोलो अस्पताल के डॉक्टरों की निगरानी में वो बीते दिन से ही है। बताते चले कि पैंसठ साल की किसान चाची और राजकुमारी देवी की गिनती देश की उन महिला कृषकों में होती है जिन्हें अपनी लगन से न सिर्फ अपने बल्कि अपने जैसी हजारों महिलाओं के जीवन बदल दी है। उन्होंने समाज के तानों के बीच भी खेती की और उससे जुड़े उत्पाद बनाए। बताते चले कि भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के हाथों 2019 में उन्हें पद्मश्री से भी नवाजा जा चुका है। भारत के 11 लाख संविदा कर्मी आज से काला बिल्ला लगाकर कर रहे हैं काम। Bihar में काला Bihar में करीब 11 लाख संविदा कर्मचारी आज से सरकार के खिलाफ काला बिल्ला लगाकर काम कर रहे हैं। उनका ये विरोध 31 जनवरी तक जारी रहेगा। बताते चले कि ये संविदा कर्मी नौकरी को सुरक्षित करने की मांग और नियमितीकरण को लेकर Bihar सरकार के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं। इस दौरान वो इकतीस जनवरी तक काला बिल्ला लगाकर अपने अपने काम जारी रखेंगे। आपको बता दें कि Bihar राज्य संविदा कर्मचारी संघ के बैनर तले यह आंदोलन हो रहा है, जिसके तहत संघ के अध्यक्ष ने बताया कि उनके सिर्फ एक ही मांग है कि संविदा पर काम कर रहे Bihar के ग्यारह लाख से ज्यादा कर्मचारियों को जल्द से जल्द नियमित रूप से बहाल किया जाए और सेवा शर्त लागू किया जाए, जिससे कोई भी अधिकारी समय से पहले उन्हें हटा नहीं सके। Patna में नौ दिनों के बाद ताजा मामलों में आई कमी। Bihar में पहली और दूसरी लहर की तरह तीसरी लहर में सबसे अधिक मामले Patna जिले में देखने को मिल रहे हैं। बीते पंद्रह दिनों के अंदर Patna में कोरोना के मामलों का ग्राफ लगातार बढ़ता हुआ दिख रहा है। हालांकि अब थोड़ी राहत भरी खबर सामने आई है, क्योंकि करीब नौ दिनों के बाद Patna में कोरोना के मामले घटे हैं। जानकारी के अनुसार बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे के दौरान Patna के आठ डॉक्टर समेत पंद्रह सौ पचहत्तर नए संक्रमित मरीज मिले हैं, जबकि इस दौरान तीन मरीजों की जान गई है। इससे पहले सात जनवरी को ही इसमें इससे कम तेरह सौ चौदह संक्रमित मरीजों की पुष्टि हुई थी, जिसके बाद से यह ग्राफ बढ़ता चला गया, जिसके बाद 10 जनवरी के बाद से मरीजों की संख्या में गिरावट हो रही है। बीते दिन रविवार को संक्रमण की दर सत्रह दशमलव चार शून्य में रही, जबकि शनिवार को यह दर उन्नीस दशमलव दो पांच थी। राहत भरी खबर यह है कि भर्ती होने वाले मरीजों की अपेक्षा स्वस्थ होने वाले मरीजों की संख्या बढ़ी है। इसके साथ ही जिले में कुल एक्टिव मरीजों की संख्या तेरह हजार एक सौ बयासी हो गई है। अवैध बालू खनन मामले में नपे अधिकारियों की और बढ़ेगी परेशानी। Bihar में अवैध बालू खनन को पनाह देने और उन उसमें संलिप्तता रखने वाले उन सभी पुलिस और प्रशासनिक अफसरों की परेशानी बढ़ सकती है जो पिछले कार्रवाई में निलंबित किए गए हैं। जानकारी के अनुसार इन अफसरों की निलंबन अवधि बढ़ाई जा सकती है। बताते चले कि इस मामले में दो आईपीएस, चार एसडीपीओ, सात खनन पदाधिकारी, तीन सीओ और एक एक एसडीओ और एमवीआई निलंबित किए गए हैं, जिन पर आय से अधिक संपत्ति और विभागीय कार्रवाई की जांच जारी है। इसको लेकर तीन से छह महीने तक और इसके निलंबन अवधि बढ़ाए जाने की संभावना है।
आपको बताते चले कि 22 जनवरी को ही इन अफसरों के निलंबन अवधि पूरी हो रही है, लेकिन अभी भी आर्थिक अपराध इकाई की टीम द्वारा जांच जारी है, जिस वजह से निलंबन अवधि को आगे और बढ़ाया जा सकता है। बताते चले कि इन अधिकारियों ने अपने कार्यकाल के दौरान अवैध बालू खनन में संलिप्तता रखते हुए अकूत काली कमाई की है। Bihar के जेलों में क्षमता से अधिक भरे हैं कैदी। Bihar सरकार एक तरफ महामारी के फैलाव को रोकने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग की हिदायत दे रही है, तो दूसरी तरफ Bihar के जेलों में लंबे समय से सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ रही है, जहां जेलों की क्षमता से कई गुना ज्यादा कैदी भरे हैं। जानकारी के मुताबिक राज्य के उनसठ जिलों में छियालीस हजार छह सौ उनहत्तर कैदी रखने की क्षमता है, मगर बीते महीने दिसंबर तक छियासठ हजार तीन सौ सात कैदी बंद थे। इनमें तीन हजार बाईस महिला बंदी भी शामिल है। वहीं इससे पहले बीते साल के नवंबर महीने में कैदियों की संख्या सर्वाधिक अड़सठ हजार पाँच सौ छब्बीस रही थी। आंकड़ों के अनुसार राज्य के उनसठ में तेरह जेल ऐसे हैं जहां क्षमता से दो सौ प्रतिशत से ज्यादा कैदियों को रखा गया है। इनमें Patna का आदर्श केंद्रीय कारा बेऊर जेल के अलावा मधेपुरा, जमुई, औरंगाबाद, सीतामढ़ी, दरभंगा और नवादा जेल भी शामिल है। PM Kisan Samman Nidhi Yojana में इस बदलाव से किसानों को होगी असुविधा। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ लेने वाले किसानों के लिए ध्यान देने योग्य खबर है। दरअसल योजना में एक बदलाव किया गया है जिससे लाभार्थियों को परेशानी हो सकती है। ताजा बदलाव के कारण अब लाभार्थी पीएम किसान पोर्टल पर अपने मोबाइल नंबर से अपना स्टेटस नहीं देख पाएंगे। इसके तहत अब केवल आधार नंबर और बैंक अकाउंट नंबर से ही लाभार्थी अपने स्टेटस को जान पाएंगे। आपको बताते चले कि इससे पहले मोबाइल नंबर से स्टेटस चेक करने से बहुत अधिक सहूलियत थी, लेकिन इसके नुकसान भी थे, जिसके तहत किसानों की महत्वपूर्ण जानकारी दूसरे लोग हासिल कर सकते थे, जिसको देखते हुए ही अब इसमें नया बदलाव किया गया है। ये नया बदलाव सहजता के नजरिए से थोड़ा मुश्किल जरूर है, लेकिन सुरक्षा के नजरिए से बेहतर है। कोरोना ने Bihar सरकार के कई कार्यों को किया ठप। Bihar में बैक टू बैक कोरोना महामारी की लहर आने से आम जनजीवन के साथ ही कई सरकारी कामकाज प्रभावित हो रहे हैं। खुद सीएम के भी कोविड पॉजिटिव होने के से कई विकास योजनाओं की समीक्षा नहीं हो पा रही है, जिसकी वजह से उनके पूरा होने में भी आगे लंबा वक्त लग सकता है। बताते चले कि बीते पंद्रह दिनों में Bihar में बाईस गुना अधिक मामले बढ़े हैं। इस लहर में संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है, जिस वजह से राजनीतिक गतिविधियां समेत मंत्रिमंडल बैठक प्रभावित हो रहे हैं। आपको बता दें कि दूसरी लहर के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हर दिन आला अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक कर स्थिति पर नियंत्रण रखे थे, लेकिन इस साल में सीएम के कोविड पॉजिटिव होने के बाद से ही बीते ग्यारह दिनों से उनका कार्यालय सुना है। वहां पांच जनवरी के बाद से कैबिनेट की कोई बैठक नहीं हुई है। यूपी चुनाव में भाजपा Jdu के बीच अलगाव पर Chirag Paswan ने ली चुटकी। Bihar में एक साथ काम कर रही भाजपा और Jdu पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश में अलग अलग हो गई। भाजपा के साथ सीट बंटवारे पर बात नहीं बनने के बाद Jdu ने बीते दिन ही अकेले दम पर चुनाव लड़ने का फैसला लिया था, जिसके बाद पार्टी चुनाव की तैयारियों में जुट गई है। वहीं इस मामले में लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष Chirag Paswan ने Jdu पर चुटकी ली है। चिराग ने Jdu को सीट नहीं दिए जाने के मुद्दे पर कहा कि भाजपा ने Jdu की हैसियत नाप दी है। वहीं अपनी पार्टी द्वारा चुनाव लड़ने की बात पर चिराग ने कहा कि बहुत जल्द ही वो अपनी सीटों की घोषणा करने वाले हैं, जहां से वो चुनाव लड़ेंगे। इस दौरान Bihar में जहरीली शराब कांड के मुद्दे को लेकर सीएम नीतीश कुमार को उन्होंने जमकर घेरा।
भाजपा ने Jdu के उपेंद्र कुशवाहा को बताया मंथरा। Bihar में भाजपा और Jdu के बीच इन दिनों सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। दोनों ही दलों के बीच तल्खियां बढ़ती जा रही हैं, तो वहीं Bihar सरकार द्वारा बनाए गए कानून पर भी दोनों के बीच मतभेद हो रहे हैं। दरअसल बीते दिन भाजपा प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने जहरीली शराब प्रकरण को लेकर शराबबंदी पर सवाल उठाए थे। उसके बाद Jdu संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने उनके विचार पर प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया था। वहीं अब भाजपा की तरफ से दोबारा प्रतिक्रिया उपेंद्र कुशवाहा को लेकर आई है। इसको लेकर Bihar भाजपा के प्रवक्ता अरविंद सिंह ने Jdu नेता उपेंद्र कुशवाहा की तुलना मंथरा से कर दी। उन्होंने कहा कि कुशवाहा भाजपा और Jdu के बीच मंथरा का काम कर रहे हैं। विराट कोहली के इस्तीफे पर अनुष्का शर्मा ने किया इमोशनल पोस्ट। भारतीय क्रिकेट टीम के स्टार विराट कोहली ने टेस्ट टीम में अपने इस्तीफे का ऐलान कर दिया, जिसके बाद से उनके चाहने वाले समेत साथी खिलाड़ियों ने अलग अलग तरीके से अपने इमोशंस को जाहिर किया है। वहीं बीते दिन उनकी पत्नी अनुष्का शर्मा ने भी अपने इमोशनल पोस्ट को सोशल मीडिया पर शेयर किया और कोहली के शानदार सफर पर भावुक रिएक्शन दिया। अनुष्का शर्मा ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर पति विराट कोहली संग खूबसूरत तस्वीरें शेयर करते हुए एक इमोशनल नोट लिखा, जिसने सभी का दिल जीत लिया। इस पोस्ट में उन्होंने कोहली के द्वारा कप्तानी संभालने की जिम्मेदारी से लेकर अब तक के सफर को दर्शाया, साथ ही उनकी उपलब्धियों पर गर्व होने की बात कही है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है मीनू कुमारी, श्वेता सिंह, शंकर मुखिया, अनिल कुमार, एस के पंडित, मोहम्मद इम्तियाज, शबीर खान, रवि कुमार, बिट्टू कुमार, संजय यादव, नीरज कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच Bihar सरकार द्वारा टोला सेवकों के जरिए बच्चों की पढ़ाई जारी रखने की पहल करना सही है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।